नमस्कार दोस्तों आप सब का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल के उपर दोस्तों हमारी कल बात हुई थी हमारी इस वाली वीडियो के अंदर के जो भी डैट केट बाउंस आ रहा है वो और दो दिन के बाद क्या वो सर्वाइब करेगा या नहीं करेगा जिसके चांसिस मैं आपको इस वाली वीडियो के अंदर बताए भी थे और इसी वज़य से हमने अपना जो कल हमने बात कि थी, जो कल हमने वीडियो पोस्ट कि थी, उसके बात भी कि थी कि हम अपसाइड जो भी डैटकेट बाउंस आएगा उसके अंदर हम अपनी लॉंग साइट की पोडिशन क्लोज करेंगे तो ही हमारे लिए अच्छा होगा, ये हमारे साथ जोडे हुए हो टेलिग्राम चैनल के ऊपर टेलिग्राम चैनल के साथ जोडने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा महापे हम कोई टिप्स नहीं देते हैं महापे आपको एकवल मार्किट के data points और market के क्या condition चल रही है वो सब बताते हैं आज भी आपको बताया गया था exactly कि हम लोग पूरा का पूरा यहाँ पर जो dead cat bounce है उसको long side के positions को close करने के लिए use कर रहे हैं हमने किया time से किया और जब market last में गिरा तो हम उस गिरती हुई market का part बिलकुल भी नहीं थे दोस्तों यहाँ पर हम चार्ट की उपए आयते हैं आप आगे श्रक्रा कर लेते हैं पटाफट से चार्ट जो है वह अभी किस तरीकर देख रहा है क्या क्या पैटन दिख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर आपको यह flag पैटन जो था वह एक बेरिश पैटन था जिसका यहाँ पे डाउन साइड ब्रेक आउट भी हुआ इसकी ज़रता हम अलेडी कर चुके हैं अब आगे बढ़ते हैं कि यह यह जो ट्रेंड लाइन है यह एक बेरिश ट्रेंड लाइन है मैं इसको पहले डेट कर देता हूं ताकि आपको यहां पे चार्ट को समझने में आसानी हो तो यह ब् इस ट्रेंड आन को जो यह रेसिस्टंघ अब बनेगी क्योंकि यह पहले यहां पर पांच बार कम से कंदो सप्रोट का काम कर चुकी थी यह भी ब्लू कलोर की ट्रेंड जो है जो यह ट्रेंड मीडियम की है ज African के लिए जो यह defnement की हैच job कर दें यो ए태ट गीं चैड़ होग का market के अंदर अभी short term का market का अंदर मनलब अगले 10-15 दिन के लिए जो short term resistance है market अंदर वो simple है 17,750 का 17,750 का और यह resistance मैंने कहा से लिया है इस blue color की trend line से ही लिया है मैंने आपको कल भी बताया था कि जो यह bearish engulfing की candle है इसके high को कर पाना बहुत difficult होगा तो यह जो इसका high है हम चेक कर लेते हैं क्या होगा वो इसका high होगा दोस्तों 17,800 का कौन सा 17,800 का तो यानि कि अब हमको यहां पर simply एक range मिल गई है जो कि अब यह short term range रहेगी यह resistance range है हमारी जो अब हम आई निकल के आई है यह short term के लिए है यानि कि अगले 7,8 दिन या 10 दिन तक के लिए आप मान लेजिए यह एक अच्छी खासी resistance range रहेगी जब तक इस resistance की ओपर closing नहीं मिल जाती सब तक आपका market weak ही रहेगा और यह आपका market मतलब bullish नहीं हो सकता जब तक इस range की ओपर market नहीं चले जाती तो यह short term immediate जो कल के लिए support या assistance होंगे वो हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर जो अभी कल जो support 400 यह जो 400 का level था 17,400 का level है यह वाला ब्लैक कर दो आपको कल दिखा यहीं पर market इतने consolidation किया था और यही level आपका जो है काफी मतलब consolidation के बाद यहाँ पर इस level को breakout किया गया था पहले अब यही level जो है support का काम भी कर रहा है इसलिए जब पहले consolidation यहाँ पर मिला इस लेवल के आसपास यहाँ पर अब market जब गिरा है तो यहाँ पर भी थोड़ा consolidation आपको मिल सकता है किस लेवल के आसपास 17,400 के आसपास तो यानि कि यह level एक ऐसा level है जब तक इस के level के नीचे closing नहीं मिल जाती देखिए अभी तीन दिन से जो है market गिर जरूर रहा है लेकिन इस level के नीचे closing नहीं मिली है आप जड़ा चेक कर लीजिएगा जहां से market से नीचे भी गया है लेकिन sustain नहीं कर पाया है ठीक है तो यहाँ पर चेक कर लीजिए इसकी closing थी 17,415 की इसकी जो closing थी 17,500 की थी पर इसकी जो closing थी 17,415 की ही है तो यानि कि तीन दिन लगातार हो चुके है तीन दिन से ये वाला level जो है test हो रहा है पर डे इस level के नीचे closing मिल जाती है तो यानि कि अब जो support level है पहला support तो यही है 17,400 का और ultimate last support जो है 17,200 का है तो जहां दखिएगा market 400 के नीचे ही मतलब ऊपर close हो चुका है लेकिन अभी यो data points दिख रहे हैं थोड़ा weakness की तरफ दिखाएंगे data points भी देखेंगे भी तो अगर इस level के नीचे closing मतलब जाता है market तो support आपको यह 17,200 का ही मिलेगा और यह last support होगा जो कि एक important support होगा क्योंकि यह trendline का last support है इसके बाद का support बहुत नीचे का है उसकी चर्चा हम आगयाने वाली videos के अंजर करेंगे लेकिन कल क्योंकि expiry है तो 17,200 के नीचे मुझे लगता है नहीं close कर पाएगा market ठीक है लेकिन 17,200 जो है व तो market के अंदर फिर एक अच्छी गिरावट और भी आगे देखने को मिल सकती है तो important कल क्या है important हमारे लेकल यह देखना है कि 17,200 के नीचे मांगे close करता है या नहीं करता है और क्या इस लोग को तोड़ता है market upcoming कुछ दिनों के अंदर या नहीं वो भी यहाँ पर देखने व 16,700 के नीचे 16,700 के आसपास और यहाँ पर एक गैब भी है चोटा का अगर आपको दिख रहा हो तो यह गैब भी शायद हो सकता है अगर याद रखेगा अगर 17,200 के नीचे market closing देता है कल या परसों की closing ठीक है उमीद करता हूं पूरा scenario scenario समझ में आ गया होगा resistance वही है 17,600 से लेके और immediate resistance यही है 17,600 का ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं यह आपका पूरा निफ्टी का analysis हो गया है अब मैं आपको बढ़ा बताता हूं कि आज जो मैंने आपको एक मेरे request भी की गई थी यहाँ पर ट्विटर के ऊपर के बही आवरेश टर्न आवरेश टर्न आवर्वर जो प्रिम्यम टर्न आवर जो है वो मुझे पहले से ही indicate कर रहा था live market में 17,500 के उपर के market is very bearish और market जो चल रहा था उस वक्त 17,600 के ऊपर चल रहा था सारे indicators सभी data points आपको दिख रहे थे कि वह bullish है बुलिश है बुलिश है लेकिन मुझे यहां पर मैंने comment भी किया था market जब 17,600 के आसपास चल रहा था premium turnover जब भी heavy चल रहा होता है तो मतलब वहां पर sellers active होते हैं क्योंकि अगर premium turnover क्या होता है बेसिकली premium turnover जो होता है कि market के अंदर जितने number of lots वहां पर 50 का quantity है और अगर उसको मतलब उसको जो premium चल रहा है मालिजे 20 रुपे या 100 रुपे जो भी चल रहा है तो अगर आप buying करते हो तो आपको पूरा premium देना पड़ता है तो यहां पर आपका हो गया मतलब turnover जो हो गया आपका पांच पांच 5000 के आसपास turnover हो गया तो यह एक normal turnover होता है जो की buying का होता है लेकिन जब premium turnover selling turnover से भी ज़्यादा हो जाता है मैं आपको भी दिखाऊंगा तो दोस्तों वहां पर buyer active नह आपको learning देना चाहता हूं तो इसलिए मैं आपकी focus जरूर कीजिएगा क्योंकि यहां पर बहुत साय लोग यहां पर पूछ रहे थे कि आपको कैसे पर लगा कि यहां पर turnover जो है वहां पर seller है तो यहां पर turnover की जो यह आज की sheet है आपको दिखेगी आप चैक कर सकते हो जो closing के वक्त है वो भी आप चेक कर सकते हो जो turnover है वो 17,500 का जो है call side के ऊपर highest रहा आज के दिन और यह सुभा morning से ही highest था ठीक है सुभा यह morning से ही highest था और market जो चल रही थी 17,600 के ऊपर चल रही थी अब यहां पर कुछ लोग कहेंगे के यार market के अंदा जब 17,600 के ऊपर market चल रही थी morning में तो वहाँ पर जो changing open interest था वो negative था दोस्तों यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ आपको मैं समझा रहेता हूं कल का closing रहा जो हमने देखा था excel sheet के ऊपर वहाँ पर call buying increase की गई थी call buying की गई थी FIIs के द्वारा ठीक है और कल market जो था 17,200 के लेवल से market को उठाया गया था और 17,200 के हिसाब से 17,500 के लेवल था वो OTM का लेवल था और OTM कल की बग कर रहा हूं मैं और OTM के लेवल पर हमेशा buying की जाती है call buying तो 17,500 के जो बात हुई थी कल के closing data के ऊपर भी महाँ पर FIIs call buying कर रहे थे 17,500 के हिसाब से level के ऊपर और यहाँ पर put writing थी कल के data के हिसाब से तो option change जब आज market जब 17,500 के ऊपर जब खुला तो यहाँ पर जो कल की जो call buying की जा रही थी वहाँ पर उस buying को close किया जा रहा था ठीक है उस buying को close किया जा रहा था अब देखिए जब buying को close किया रहेगा तो क्या होगा buying level buying के जब buy close होगा तो कैसे होगा वो तब ही होगा जब उसको कोई sell करेगा और कोई भी trade जब sell वाला होता है उसको close करते हैं उसको हमें buy level, buy करना होता है, यह एक बहुत basic चीज़े है, तो यहाँ पर कल buying को close किया रहा था, वहाँ पर selling की जा रही थी, तो buying जब close होगी, तो वहाँ पर आपको selling होगी, वहाँ पर, तो selling जब होगी, तो वहाँ पर जो turnover होगा, वो heavy होगा, और यह turnover जो था, वो heavy था, किसके मुकाबले आप चेक कर सकते हो, यह जो turnover था, वो heavy था, किसके मुकाबले, 17,500 की जो put थी, मैं आपको दिखाता भी हूँ, जो put थी, यहाँ पर अभी put तो बिल्कुल खतम ही हो गई है, मतलब 17,000, अभी तो यहाँ पर दिख भी नहीं है, आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, 17,400 की जो put थी, उससे भी जाए भाई है, ठीक है, put selling से भी जाए था turnover, ठीक है, और 17,000, वो त changing open interest था, वो negative था, लेकिन वो negative क्यों था, क्योंकि वहाँ पर buyers अपनी positions close कर रहे थे, और वहाँ पर sellers active हो रहे थे, sellers जब भी active होंगे, तो उस वक्त जो 17,500 के उपर जो seller active हो रहे थे, बेशक से महाँ पर changing open interest negative था, और negative का जो changing open interest था, वो धीरे-धीरे decrease हो रहा था, ठीक है, sellers जो से वो active हो रहे थे, turnover इसी बता रहा था, उस वक्त ही, उस वक्त ही, जो 17,500 के जो put sellers थे, उनका turnover जो था, वो कम था, लो था, ठीक है, लो था, और इनका turnover high था, तो this high turnover of 17,500 was telling, यहाँ पर कोई ना कोई sellers अपनी positions बना रहा है, और जो यह buyers है, वो अपनी positions close कर रहे हैं, ज कर रहे होते हैं, तो वहाँ पर low turnover रहता है, और जब कभी भी buyer अपनी positions close कर रहे होते हैं, तो वहाँ पर high turnover होता है, क्योंकि वहाँ पर sellers active हो जाते हैं, this is why, मतला मुझे पता लग चुका था, वहाँ पर turnover क्योंकि heavy है, और market जो है, जो उपर चल रहा है, और नीचे के level के तो पुए दिन का turnover 17,500 के उपर ही highest रहा, दोस्तों समझ में आ गया होगा आपको कितना important होता है learning, कितनी important होती है market के इंदर option chain, कितनी important होती है, option chain जो है वो क्या है, वो एक तरीके का, क्या कहते हैं, उसको समुंद्र है, इसको जितना read करोगे, उतना कम है, जितना इसको मतल उसके उपर तभी आपका control आपाएगा, इस तरीके से काम, मुझे बहुता है लोग comment करके कहते हैं, कि सर, option chain तो मतलब काम ही नहीं करती, option chain तो काम ही नहीं करती, मैं उनसे यही भूलूँगा, कि मैं daily basis के उपर option chain के through ही काम करता हूँ, और मुझे हमेशा daily basis के उपर, आपकी कमी है, ठीक है, तो daily basis के उपर option chain काम करती है, और मैंने आपको यहापके proof भी कर दिया है, दोस्तों, nifty का पूरा funder समझ में आ गया होगा, आज का downside move क्यों आया, वो भी समझ में आ गया, कल के लिए support resistance क्या है, वो भी समझ में आ गया, और किस level के बाद, जो हम market मीचे बेरिश हो जाएगा, वो भी समझ में आ गया, उम्मीद करता हूँ, पूरा का पूरा खेल समझ में आ गया होगा, प्रड़ापट से हम अपनी Excel sheet पर आ आते हैं, Excel sheet के अंदर आप चेक कर सकते हो, इनकी जो selling है, वो बढ़ती ही जा रही है, FIIs की selling, और proprietors भी साथ में selling करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, तो यहाँ पर तो call writing है, वो proprietors ने increase कर दी है, जिसकी वजह से मतलब, मतलब प्रोप्राइटर जो है, equity में भी bearish है, और साथ में option में भी bearish है, और यह futures को hedge कर रहे है, futures जो है, वो hedging है, equity के against में, ठेक है, लेकिन call writing क्योंकि इनकी increase कर दिया, और यह proprietor call writing के वजह से ही नीचे के तरह market को लेकर आए, और अभी भी जो futures है, वो आप चेक कर सकते हैं, short position built नहीं हुई है, proprietors की, अभी भी long side के positions हैं, लेकिन कुछ long side के positions close जरूर की गई है, FIS के द्वारा, लेकिन अभी भी short positions यहाँ पर नहीं है, और सेवी के band के वजह से short positions नहीं बन सकती, regular में आपको बताया भी है, futures में बिलकुल मलब, आप समझ लीजे, बिलकुल neutral और यहाँ पर neutral है, मतलब जतनी कल position सी अतनी ही आज है, 500 positions, 500 positions थोड़ी कम है, retail traders की, और इन्हों ने अपनी long side की call buying increase कर ली है, मतलब यह आज बहुत loss में रहे हैं, और यह daily ही daily क basis के उपर loss में रहते हैं, options में यह लोग negative, डिया भी negative हुए हैं, आज के दिन, और futures को यह hedge कर रहे है, regular basis के उपर, जो इनकी equity की positions हैं, तो दोस्तों यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है, क्या दिख रहा है कि proprietors call writing कर रहे हैं, और retail traders call buying कर रहे हैं, तो जीत किसकी हुई, proprietors की futures की, proprietors में purely hedging है, equity के against में, और साफ साफ हम को यह दिख रहा है, इस data point के basis के उपर, के मतलब data जो है, वो अब थोड़ा सा options का जो है, वो बहुत ज़्यादा बेरिश होता जा रहा है, दिये दिरे, और futures को केवल और केवल hedging के purpose से use किया जा रहा है, ठीक है, और वो भी proprietors के द्वारा, ठीक है, अगर मैं बात करूँ, तो यहाँ पर अभी भी risk है, क्योंकि FIS की positions regularly जो है, दो लाख, डेड़ लाख से उपर है, proprietors की डेड़ लाख से उपर है, और यह लोग मान नहीं रहे है, retail trader इंको समझ में ही नहीं आ रहा है, कि positions इतनी, अगर किसी बड़े player की heavy options में हैं, तो वो लोग आसानी से market को उपर नहीं जाने देंगे, तो data जो है options का अभी भी bearish है, futures को hedging के लिए use के जाए रहा है, उसकी importance अभी भी नहीं होगी हमारे लिए, ठीक है, तो यहाँ पर जो है overall situation यह है कि data अभी भी weak ही है, और यह weak data जो है वो अभी भी बना हुआ ह option chain के अंदर आपको एक छोटी सी चीज मैं observe कराना चाहता हूं कि यहाँ पर सबकी लंका लग गई, पहले चीज तो check करो, सारे इंदमनी के positions जो है loss में close हुए, दूसरी important चीज आप यहाँ पर check करो, कि यहाँ पर कुछ है, इंदमनी के अंदर positions बनी है, 17,200 के ऊपर, तो यह थोड़ा सा risk है, अगर यह position scale close नहीं होती है, तो it will be definitely risk for the market, फ्रेश कॉल राइटिंग जरूर की गई है, यहाँ पर किस लेवल के ऊपर, यह सभी लेवल के पर फ्रेश कॉल राइटिंग की गई है, कॉल राइटिंग प्रोपैर्टर्स ने की है, हमने check कर लिया है, और यहा अगरा closing data है, वो भी week ही है, और बस लेवल पर उपर काम कीजिए, 17200 का ultimate support है, और उपर के तरफ वो resistance रहे गई रहेगा, 17500 से लेके, मतलब resistance कौन सा है, heavy, जो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, 450 क्या सपास, 450 से लेके 500 क्या सपास, रसिस्टेंग बरकरार रहेगा कल के लि bank nifty की बात कर लेता हूं, फटाफट से bank nifty थोड़ा साज strength दिखा रहा था, लेकिन finally वो भी last में टूटा ही, और टूटना ही पड़ा उसको, जो कि जब इतनी heavy selling करेंगे, हमारे क्या कहते हैं, वो FII लोग, तो भाई, रिस्क तो रहेगा, ठीके, तो यहाँ पर जो resistance है, वो यह है, और support जो है, वो यही है, 36,700 का, इसके नीचे market गया, तो अगला support जो है, वो आपको फिर यही मिलेगा, मतलब 36,000 के असपास, मैं आपको पहली बता चुटाओं, डाडा जो है, वो मतलब overall week है, बाकी market के अंदर, support resistance आपको बता दिये गए हैं, और उमीद करता हूं, आपको आपकी वीडियो सोन में आगए होगी, तरिगांका लिंक description में मिला है, आपको मिल गया है, और Twitter का भी मिल गया होगा, और उमीद करता हूं, वीडियो अच्छी लगी होगी, comment section में बताइएगा, आपको अगर कोई भी doubt है तो, और देखते हैं, कल market में क्या होता है, live market camera, thank you, thank you so much for watching this video.